अलो फ्रेंस विल्कम बैक टो एनुल करेंट अबर सिरीज अब बोदी सत्य पीसिस और आज हम पढ़ेंगे पूरे एक साल का अंतर राष्टिय परिदिश्य के बारे में जो सेप्टेंबर दो हजार उननीस से अक्टूबर दो हजार बीस तक को जो भी इंटरनेशनल अफेर्स सब को कवर करता है और यहां आने वाले फिटिय से डियाए लांस तक ज्रूर देखना इसके साथ मैं आपको बताना चाहाँगा कि बहुत सारे लोग यह कह रहेंगे सर आपके दुवारा दिया गया टेलिग्राम लिंक नहीं काम कर रहा है तो आप यह लिंक ना काम करें तो simply टेलिग्राम पे जाके बोधी सब्सक्राइब सर्च मारें वहाँ पे आपको direct channel उपलब्द हो जाएगा और वहाँ पे आप जॉइन कर सकते हो किसी भी PDF notes के लिए इसके साथ साथ मैं आपको बताना चाहूंगा कि टेलिग्राम पे subject wise syllabus से हमने quizzes start करी है परतेक section से तो 10 questions का ये quiz होता है तो आप उसे solve करके अपने preparation का जायजा ले सकते हैं तो ये शुरू करते हैं शुरू करने से पहले आपसे request है channel पे नए है तो channel को subscribe करके bell का icon दबा दीजे ताकि कोई भी latest notification आप तक कासानी से पहुंच सके पहला topic है भारत और चीन के बारे में भारत और चीन हाली में पांसो त्रिये कारी उसना पे इनोंने structure किया है तो इसके बारे में इसमें जानते हैं देखिए आपको पता होगा कि बीते दीनों पुर्वी लद्दा के ये जो कलवान घाती है इसमें ची जवान जो है मारे गहते और ये ऐसा माना जा रहा है कि पिछले पांस दसक में सबसे बड़ा तक रहा हो था तो इसको इज आउट करने के लिए इससे जो भी टेंशन का महौल है दोनों महाशक्तियों के बीच उदबन इसको इज आउट करने के लिए भारत और चीन की डिप लक्षे है कि कोई भी मतवेद हो उसे हम सौट आउट कर ले उसको विवाद का रूप ना दे इसमें भारतिये हित के साथ चाइना हित के साथ भारतिये हित भी मतलब दोनों देशों का हित सामिल है वैश्वी करन के इस जवाने में देखे युद्ध कभी भी प्रयाय नहीं ह हो सकता तो इससी लिए इन्होंने मतवेदों को विवाद में ना बदलने की योजना बनाई है इसके साथ साथ इन्होंने एभी एग्रिमेंट करा है कि सीमा से जो एक्चुल कंट्रोल लाइन है उससे दोनों देशों की सीमा से नाय जो है वाफसी करेंगी इसमें अगला है कि भारत और चीन जो है अपने सीमा प्रोटोकॉल का पालन करेंगे देखिए भारत के द्वारा भारत एक शांती प्रिये देश है हमेशा से ही इसके द्वारा जो भी सीमा के प्रोटोकॉल होते हैं जो भी रूल से रेगुलेशन होते हैं भारतिया सैनी को द्वारा पालन किया जाता है भारतीय सैनिक काफी civilized और well disciplined होते हैं लेकिन चाइना के द्वारा हमेशा ही इसका उलंगन किया जाता है लेकिन इस पांच सुत्रिय का रियोजना में ये सहमाती ब्यक्त करी गई है कि भारत और चीन के जो भी सैनिक हैं वो सीमा प्रोटोकॉल का पालन करेंगे तथा समवात जारी रखा जाएगा आगे बविश में इसके साथ साथ पांच सुत्रिय कारियोजना में एक पांचवा करी ये है कि प्रस्पर विश्वास बहाली के लिए हमेशा नय कदम दोनों देश मिलके उठाएंगी तो हमने भारत और चीन के बारे में जाना पांच सुत्रिय कारियोजना यहां पे कोश्चन इस तरी के सहरा ही हो सकता है कि हाली में भारत ने किस देश के साथ पांच सुत्रिय कारियोजना पे एग्रिमेंट करा है हस्ताक्षर करा है तो कौन सा देश होगा चाइना ठीक है और उसके बिंदू यह है विपेसी 65 मेंस में आप इसको आई आर के किसी भी कुश्चन में जहां पे रिलेमेंट हो इसको डाल सकते हो आगे देखते हैं अगला पॉइंट है गिल्गित बाल्टिस्तान विवाद के बारे में ये गिल्गित बाल्टिस्तान का हिस्सा है जम्मू एं कश्मीर का आपका उत्री पश्मी हिस्सा है ठीक है ये अकसाई चीन का एरिया है और ये प्योके है ठीक है जिस पे पाकिस्तान ने कबजा कर रखा है जम्मू कस्मीर के भाग को और इसको आजात काश्मीर पाकिस्तान ऐसा बोलता है देगे गिलगित बाल्टिस्तान बिवाज में क्यों है कि पागिस्तान इस शेत्र को एक पूर्ण प्रांद का दर्जा देने पर विचार कर रहा है जिसको लेके जिसको विरुद श्रुब भारतिये डिप्लोमेशी ने पाकिस्तान उच्छा युक्त को यहां पे भी और वहां पे भी पाकिस्तान सरकार के विरुद जो है ग्यापन दिया है यह जो है यह पियोके के साथ भोगोलिक शीमा साजा करता है एज यूनो कौन सा गिलगित बाल्टिस्टान भी बाद हिस्सा आप देख रहे हो यह पियोके है और यह गिलगित बाल्टिस्टान है देखे अगस्त 2009 में हुआ गया था कि पाकिस्तान द्वारा इस शेत्र के लिए स्वाशासन आदेश लागू किया गया था तथा इसी के बाद यह बरतमान नाम से जाने लगा कौनसा गिलगित बाल्टिस्टान वाला शेत्र है ठीक है तो आप एक्चुल इसमें Mapping का प्रश्ण यहां से पूछ सकता है कि योग के वाला एरिया गिलगित बाल्टिस्टान और अक्साइचीन जैसे गिलगित बाल्टिस्टान जो है जम्मु कस्मीर के किस हिस्टे में है बारत और जपान के मद्द साइवर सुरक्षा ठीक ध्यान में रखिएगा साइवर सुरक्षा के शत्र में एक सहयोग समझोते पर अपनी मंजूरी दे दिये है ठीक है इसके साथ साथ भारत और जपान के मद्द 5G तक्नीक इंटरनेट ऑफ तिंग्स और कृत्रिम बुद्धी मतापे भी एग्रिमेंट हुआ है इंटरनेट ऑफ तिंग्स आप सब को मालूम होगा आप मुझे बताएं कि इंटरनेट ऑफ तिंग्स होता क्या है कोशन यहां से भी अराईज हो सकता है यदि साइंस एंटिक का कोशन पूछे तो अगला चुबिक भारत और पाकिस्तान के भारत और जपान के बारे में ही हैं दोनों ने लॉजिस्टिक समझवता किया है आईए देखते हैं इसमें क्या होता है दोनों पक्षो के मद्द सक्षत्र बलो के मद्द आपूर्ती और सेवाओं के पारस परिक प्राउधान मुझे लॉजिस्टिक सपोर्ट एग्रिमेंट MLSA के अनुबंद पर दोनों देशों ने हस्ताक्षर किया है ठीक है अगला टोपिक है विश्व खाद्दे कारकरम के बारे में देखी कि क्यों चर्चा में है नार्वे की नोबल कमिटी आपको पता होगा ने UNK WEP अर्थाद वर्ड WEP आप किजिएगा वर्ड फूट प्रोग्राम को नोवल शांती पुरशकार से सम्मानित किया है क्यों सम्मानित किया है क्योंकि भुकमरी का सामना करने शंगर्स प्रभावी शत्रों में शांती अस्थापित करने तथा युद्धों और शंगर्सों में भुकमरी को एक हति अठाइस हुआ ऐसा संगठन है जिसे नोबेल शान्ती दिया गया है अन्य प्रमुख शंगठन है UNSCR UNICEF UN शान्ती रक्षा कमिट्राश्ट्रिय प्रमाणु उर्जा एजन्सी आदी जान में रखिएगा ठीक है यहां से सकता है कि 2020 का नोबेल शान्ती प्रुषकार किसे दिया गया WFP कौन सा संगठन है जिसे नोबेल शान्ती प्रुषकार प्राप्त कर चुके हैं इसको ध्यान में रखिएगा भारत में अमार के द्विपक्षिय सहयोग के बारे में टॉपिक देखिए यह कलादान मॉल्टी मॉडल परागमन परिवहन योजना है जो कलकता इंडिया के कलकता सीटवे पलातवा और एजवाल सबको यह जोड़ता है ठीक है इसको ध्यान में रखिएगा ठीक है क्या कलादान मॉल्टी मॉडल परागम परिवहन योजना देखिए भारत के केंद्रिये विदेश शचीव और खलसेना अध्यक्ष की दो दिवसिये में अमार दौरा हुआ था हाली में इसमें कुछ एग्रिमेंट हुए हैं में अमार और भारत के गोवर्मेंट के ब जाएगा तता साथ-साथ भारत ने म्यामार को कोविड-19 में सयोग करने का वादा दिया है तता दोनों पक्षों ने कालादान मॉल्टी मॉडल परागम परिवहन योजना के प्रगति पर चर्चा भी करी है अन्य तत्थ इसके अन्य महत्रपूर्य तत्थ हैं म्यामार के रा मुरेह और रिहक वादर जोखा वतर में दो बॉर्डर क्रोसिंग पॉइंट्स को अंतरष्टिय सीमा द्वारा द्वार के रूप में खोले जाने का दोनों देशों ने स्वागत किया तता साथ-साथ इसके भारत ने म्यामार को कैंशर के उपचार के लिए भावा ट्रान ट अस्तानिक सायोग के लिए बुनियादी भी नी अमन भी नी महता था सायोग समझा था इंगलिश में इसे बोलते हैं बेसिक एक्षेंज और को ऑपरेशन एग्रीमेंट फॉर जियो स्पैशल को ऑपरेशन बेका ठीक है भारत और अमेरिका के मद्द या तीसवी टू प्लस वारता थी ठीक है और या कहां हुई नियू डैली में इसका अस्तान था ये नियू डैली में अतिसरी टू प्लस टू एग्रीमेंट हुआ भारत और अमेरिका के बीज तू प्लस टू एग्रीमेंट क्या होता है आप मुझे कमेंट में कमेंट बॉक्स में बताएं इस समझा के माध्यम से अमेरिका जो है भारत के साथ भू अस्थानिक मांचित्र सैन उपग्रह द्वारा एकत्रित की गई सुचनाओं और वास्त्विक समय पर आधारी तक्नीकी सुचनाओं का आदान प्रदान करेगा चीखें अमेरिका के साथ अन्य समझाते हैं सोमियां जी सोमियां लेओमा कॉमकाशा सब पे मैंने वीडियो बनाया था पिछले साल बहुत ही कॉमकाशा एग्रिमेंट बहुत ही चर्चा में रहा है तो आप इसे देख सकते हैं प्लेइलिस्ट में जाके तता अन्य टू प्लस टू वरता जो हुए हैं अमेरिका के साथ अमेरिका और इंडिय श्रम संगठन बोले तो आई एलो के शासी निकाय का अध्यक्ष बना है ऐसा 35 वर्षों में पहली बार हुआ है 35 वर्षों के बाद ऐसा हुआ है ठीक है श्रम और रोजगार सचीव अपुर्व चंद्रा को अक्टूबर 2020 से जून 2021 तक की ओधी के लिए आई एलो के शासी न कीतियों, कारेक्रमों, एजेंडों और बजट का निर्धारन करता है ठीक है आप में समझ लिया आप बताएं कि आये लो का मुख्याले कहां है कमेंड वक्स में आप कमेंड करके मुझे बता सकते हैं अगला कोश्चन है जी ट्वेंटी भरष्टा चार निरोधी कारेश्रमो की बैठक हाली में हुई है सौधी अरेबिया में इसका गठन 2010 में टोरेंटो शिखर समेलन के दोरान G20 के नेताओं के द्वारा किया गया था सौधी अरब की अध्यक्षता में पहली बार इसकी मंत्रिय श्टरिये बैठक का आयोजन हुआ है भारत के केंद्रिये कार्मिक र देहान में रखिएगा अगला टॉबिक है इस्राइल सुधान के मद्ध शांती समझोते के बारे में देखिए अमेरिका की मद्यस्तिता से यह संपन्न हुआ और इस्राइल से समझोता करने वाला सुधान जो है तीसरा अरब देश बन गया है तो आप इसे ध्यान में रखना पाकिस्तान को FATF अर्थात Financial Action Task Force के ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा गया है Financial Action Task Force के अनुसार जो है पाकिस्तान आतंकवाद के खिलाफ 27 सुत्रिये एजेंडे को पूरा करने में विफल रहा है जो की मनी लॉंडरिंग और आतंकी विद्भोषन पर अंकुस लगाने से सम्मन्दित था इसलिए इसको FATF के ग्रे लिस्ट में परकरार रखा गया है तो इसे क्या होगा इससे कोई भी देश इसको पैसा देने से बचेगा और कोई भी जो अंजराश्टी संगठान है जो खायता करते हैं आर्थिक रूप से वो भी बचेंगे देखिए इसराइल बहुत ही इसल चर्चा में रहा है इसराइल का चाहें चुना हो या इसराइल से रिलेटेट अंड मुद्दे हो या अरब देशों के साथ सम्झोता हो तो इसराइल का थोड़ा सा पोजीशन जान लेते हैं मेर्टेरियन सी अर्थत भूमद्य शागर से टच करता है इसके पड़ोसी देश हैं इजिप्ट, जॉर्डन, सीरिया और लेवनान ध्यान में रखिएगा ठीक है ये गाजा पट्टी का इरिया है फलिस्तिन से हमें शाबी बात चलता है इसका आगे देख लेते हैं स्रिलंका के संबिधान का बिस्वा संसोधन पारित हुआ है तो कुश्चन या से सीधे सीधे फैक्ट्शल एराईज हो सकता है ध्यान में रखना है संशोधन के दुआरा जो है करकारी राष्टपती के शक्तियों में विस्तार किया गया है तथा आधिक प्रतिरक्षा प्रदान की गई है घलाट अभी के किर्गिस्तान के बारे में किर्गिस्तान में राजनितिक गती वीरोध चलना है आजकल हाली में जो वहां पर संपन सं सद्ये चुनाव हैं उसके बाद सड़कों पर सरकार विरोधी परदर्शन शुरू हो गए हैं इन परदर्शनों के 20 किर्गिस्तान के राष्टपती कौन है सुरोन अबे जीनब कोव ठीक है ध्यान में रखेगा ने रस्धानी बिशकेक में अपातकाल की घोशना कर दी है तो कौशन यहां से इस प्रकाल से राष्ट हो सकता है कि हाली में किस देश ने अपने वहां उत्तपन सरकार विरोधी परदर्शन को देखते हुए अपने है क्रिगिस्तान संघाई शयोग संगठन SCO की मंत्री स्थरिये बैठक हुई है कहां पर रूस की रजदानी मॉस्को में संपन्न हुई है इसके कितने सदश्य है 8 सदश्य है और रैट्स जो इसका रिजनल एंटी टेररिस्ट सिस्टम है इसी चरत्रिये मतलब इससे संबंद अब इसे ध्यान में रखना है भारती महिलाओं की इस्तिती पर आयोग का सदश्य बना है यह प्रमुख वैश्विट निकाय है जो लैंगिक सामानता और महिला श्रक्तिकरण पर ध्यान केंद्रिट करता है भारत और आफगानिस्तान जो है 2021 से 2025 तक 4 वर्षों के लिए इस सदस से रहेंगे भारत चाइना को हरा के इस पद को पदवी को पाया है तो आप इसे भी ध्यान में रखना अबरहम एकॉर्ड क्या है हाली में देखिए खाड़ी देशों के दो देशों बहरीन और युवेई ने इसराइल के साथ एक एकॉर्ड पर स्ताक्षर किया है उस मतलब इनमें अपना सहमती वाला एकॉर्ड है इसी को बोलते हैं अबरहम एकॉर्ड ठीक है तो आप इसे ध्यान में रहना रखना अबरहम एकॉर्ड किनकी देशों के बीच हुआ है बहरीन इवेई और इसराइल के बीच अर्मेनिया और अजर्बैजान विबाद हाली में चर्चा का केंदर रहा है क्यों रहा है देखिए ये अर्मेनिया हो गया और ये अजर्बैजान हो गया ये नार्गोनो कराबाक शेत्र है इसी को लेके दोनों आपस में लड़ पड़े थे तो ऐसा पूस सकता है कि नारगोनो कराबाग शत्र कहां है तो इसका location पूस सकता है आगे इसके बारे में और जानते हैं देखिए मैं आपको बताना चाहूंगा कि इन दोनों देशों के बीच विबाद नारगोनों करावाग शत्र गो लेके एक वार फिर हिंशक संगर्स तक पहुँच गया है के बुले तो नारगोनों करावाग दक्षण पश्रिम अजर्बैजान में इस्तित आक पहाड़ी शत्र है ठीक है जो अजर्बैजान का दक्षण पश्रिम वाला हिस्सा है देखी रहे हैं यह यहां अर्मीनियाई इसाई और मुसलिन तुर्क रहते हैं आगे बढ़ते हैं अंतर अफगान शांती वर्ता हाली में अफगनिस्तान सरकार और तालिबान के बीच कतर की रज़ानी दोहा में बहुत प्रतिक्षित अंतर अफगान वर्ता प्रारंब हो गई भारत ने भी इसके शुरुवादी समारों में भाग लिया था तो अंतर के श्रम कानूनों में सुधार किया है और यहां सुधार यहां के शभी शत्रों के स्रमीकों पर लागू होंगे देखिए खमफाला सिस्टम जो भी अरवियन कंट्री हैं खाडी देश हैं यहां पे खमफाला सिस्टम होता है इसमें प्रवासी कामगारों के स्टेटस को कि जाती है बिना माली जी की एक A कोई प्रबासी मजदूर है और खामगार है और चला गया B किसी अरभियन सेख के यहां तो यदि यह जो है जॉब पदलना चाहे या कहीं जाना चाहे अपना अपने देश वापस आना चाहे तो बिना B के अनुमति के नहीं आएगा तो इसी ए एक तरीके का निया modernized दाश प्रता कही जाती है और इसी पीज 2022 में जो है कतर में football world cup आयोजित होने वाला है तो इस system को लेके कतर की काफी आलोचना हो रही थी इसी आलोचना से बचने के लिए इसको ध्यान में रखते हुए कतर ने अपने यहां के श्रम कानूनों में जो भी labor laws होते हैं उसमें amendment करा है ठीक है अब ध्यान में रखना अगला important news है संजुक्त राज अमेरिका और मेकांग साजयदारी के बीच मेकांग नदी बहती है कहां बती है आप उसका location comment box में बता सकते हैं चीन के विस्तारवादी नीती और उसके प्राभाव को कम करने के लिए संज नुजी लैंड के उप प्रधान मंत्री और विदेश मंत्री विष्टन पीटर्स ने भारत की यात्रा की थी इस दोरान वे भारत 25 संबंदों के निवेश शिर्शक से एक नया रणितिक दस्तावेज भी जारी किये तो ये भारत और नुजी लैंड के बीच important news थी आप इसे द्हान में रखना नमस्ते ट्रम्प कारिकरम काफी सुर्क्यों में रहा और इसकी आलोचना भी हुई एक तरीके से क्योंकि उसके जस्ट बात करोना कोरोना जो है कुबी नाइंटीन का प्रभाव तीजी से पसरा तो विपक्षी पार्टियां जो है बरतमान रूलिंग जो है नमस्ते ट्रम्प कारिकरम का आमदावादिष्टि मोटेरा क्रिकेट स्टेडियम में इसका आयोजन हुआ था इस यात्रा के दोरान लगवक 3 बिलियन डॉलर मुन लेके रक्षा शम्जोतों पर भी भारत के साथ अमेरिका और भारत के साथ जो है सेहमती बनी इसके त S64E अपाचे लड़ाकू हेलिकप्टरों की अपूरती करेगा तो ध्यान में रखेगा इसके इसे हाली मोटी कारिकरम हाली मोटी कारिकरम जो है टकसास इंडिया फोरम द्वारा एनारजी एस्टेडियम टकसास में संपन हुआ इवेस्टे में 22 सितंबर 2019 को 24 सितंबर 2019 को पी इसे ध्यान में रखना, इसके लोकेशन को ध्यान में रखना, 27 जितंबर 2019 को इसी अमेरिका यात्रा के दोरान भारतिय प्रधान मंत्री ने यूवेन महा सभा के 74 सत्र को संबोदीत किया, गौन से 74 को, 74 सत्र को आगे बढ़ते हैं अगला इंपोर्टेंट न्यूज है, भारत और पुर्तगाल के बारे में, फरवरी 13 से 16 के बीच पुर्तगाल के राष्टपती, मार्सेलो रेवलो डी सूजा भारत की राज़किय यात्रा पे रहे, और 2007 के बाद किसी पुर्तगाली राष्टपती की या पहली भारत यात्रा थी, हुजरात के लोथल में एक राष्टिय समुद्रिक म्यूजियम हेरिटेज कंपलक्स की अस्थापना हेतु, सायोग पर भी हस्ताक्षर हुआ है भारत और पुर्तगाल के बीचे, अगला न्यूज है, भारत ब्यतनाम के बारे में, बारा फरवरी को भारत और ब्यतनाम के भी सीधी उडान सेवा का चुभारम न्यू दिल्ली में किया गया, आप इसे ध्यान में रखना है, भारत और ब्राजील के बारे में देखते हैं, देखिए, ब्राजील के राष्टपती जियर बुलसनारों ने भारत के एक त्रोय करतंत्र दिवस समार के मुख्या अतिती के रूप में शामिल होने हैं, तो 25 से 27 जनुवरी 2020 के बीच भारत की राज्किये यात्रा संपन्न की थी, ठीक है, ये बुलसनारों की पहली भारतिये राज्किये यात्रा थी, 2020 के पुर्प, 1996 और 2004 में भी भारतिये गरतंत्र दिवस समारों के मुख्या जा चुके हैं, और इस यात्रा के दोराद दोनों देशों के मद्ध, 15 मुमरेंडम ऑफ अंडरेस्टेंडिंग पर हस्ताक्षर भी हुआ, चीक है, आगे देखते हैं, इंडोनेशिया और भारत के रूलेशन्स के बारे में क्या नहीं है, वर्स 2019 में अपने राजनेइक संब दोनों की इन्होंने 17 वी वर्सगाठ मनाई थी, दोनों देशोंने अंडमान निकोबार इस कनेक्टिवीटी को मजबूत करने की दिशा में वह प्रगति पर भी संतोष ब्यक्ति किया था, वरा क्या बहुत इंपोर्टेंट है, वरा का, यह इंपोर्टेंट है, देखते हैं यह अरब जगत का प्रत्थम प्रमाण उर्जा सेंत्र है, ठीक हैं, अरब जगत का प्रत्थम प्रमाण उर्जा सेंत्र है, इसका विकास युवेई के शान्ति पुन नावी की उर्जा कारिकरम के तहत किया गया है, यह नावी की सेंत्र अबुदावी के अलदफरा शत्र मे अरब की खाड़ी के निकट स्थित है तुर्कमेनिस्तान के बारे में देख लेते हैं WTO के प्रवक्षक का दर्जा इसे हाली में प्रात हुआ है और ऐसा 25 देश बन गया यह ऐसा करने वाला परतमान में WTO के सदस देशों की संख्या 164 है और भारत WTO का संस्थापक देश है य बैंकॉक दो नॉम्बर 2019 को नरेंद्र मोदी ने बैंकॉक में स्वास्ती पीम मोदी समुदाई कारिकरम को संबोधन किया था तो बैंकॉक में इसका भाइस वर्षा भी कोशन पो सकता है बैंकट रायपुर और नोलिये स्चाही कोरिसा के दो राज्ये हैं उर्षा के सौरी दो गाउं है जितको यूनेश्कों के अंतर सरकारी महासागरिये बिज्ञान आयोग द्वारा सुनामी रेड़ी टाएक प्रदान किया गया है पांच नॉबर को बिश्व सौनामी जागरूपता दिवस के रूप में मनाए जाता है और हिंद मासागर्शत्र में सौनामी रेड़ी कारकरम को करने वाला भारत पहला देश है और उर्षा जो है पहला राज बन गया है अमेरिका के बारे में कुछ और इंपोर्टेंट न्यूज है 22 माई 2020 को अमेरिका ने अपचारिक रूप से ओपन स्काई ट्रीटी अर्थात खुला आकास संदी से अपने को अलग कर लिया यह संदी अपने किसी पक्षकार को अनपक्षकार के शत्र में निशस्त्र आवाई निगरानी उड़ानों के संचालन की अनुमती परधान करता है अब अमेरिका ने ऐसा क्यों किया अमेरिका ने रसिया पे रो रसिया पे ऐसा क्लेम किया रसिया पे ऐसा इन्याम लगा है कि रसिया ने जो है अमेरिका के जो बीमान थे उसको अपने छतर में नहीं उने दिया इसी को लेके रसिया अमेरिका ने इसे विड्रॉ कर लिया अपन नेसको, इवेन नेचार सी, इरान प्रमाणु करार, जैक पुआ धहन में रखेगा, मैं पेरिस जलवायों समझाओता, अंतराष्टी अपरादिक न्याले संदी, इन सारे संसाओं से अमेरिका अपने आपको बाहर निकाल चुका है, इंपोर्टन्ट न्यूज, भारत परिशद में देखिए 15 सदसे होते हैं, जिसमें 5 स्थाई होते हैं, और 10 अस्थाई होते हैं, पांच स्थाई सदस कौन-कौन से हैं, आप कमेंट करके बताएं मुझे, 17 जून 2020 को भारत जो है संजुक्त राज सुरक्षा परिशद में अस्थाई सदसे के रूप में जुड एशिया प्रशांद छेतर से भारत का चुनाव 184 वोटों से हुआ जबकि कुल मद्दान करने वाले 192 देश थे आँ देख रहे हैं कितनी वड़ी जीत है ये भारत के लिए या आठवा उसर है जब भारत सुरक्षा परिशत का अस्थाई सदस से चुना गया है इसका दो वर्शिये का रिकाल एक जनवरी 2020 से 31 दिसंबर 2022 तक होगा भारत के अतरिक्ट आयर्वलैंड, केनिया, मैक्सिको और नार्वे को भी वर्श 2021 ये तो जो है सुरक्षा परिशत का अस्थाई सदस से चुना गया है भारत गापी के बीच में भारत जो है गापी के संस्थापक सदसियों में शामिल हुआ है 15 जून 2020 को प्रित्रिम बुद्धी मताप और निर्मित वैश्विक सज़ेधारी अर्थाद Global Partnership on Artificial Intelligence को लांच किया इसके सच्चिवाले की अस्थापना पेरिस इस्तित OECD में खी गई भारत का राष्टी AI Portal 30 मई 2020 को Cambria Electronic और सुचना प्रद्धोगी की मंत्री रवी शंकर प्रशाद ने लांच किया www.ai.gov.in गापी आपको आगया गापी क्या है गापी Global Partnership on Artificial Intelligence है भारत इसके संस्थापक सदच्चियों में शामिल हुआ देखिए उत्री मेसिडोनिया जो है नैटो का तीसवा सदच से बना है भारत को हिंद मास कागर आयोग में परवक्षक का दरजा 6 मार्च 2020 को शेशल्स में आयोजित आयोसी की 34 बैठक में दिया गया इसके अधरिक जपान और युगेन को भी आयोग के परवक्षक का दरजा प्रदान किया गया है देखिए एक्चुली ये दूसरी न्यूज है उत्री मेसिडोनिया एक लाइन की वान लाइन आ न्यूज है आप इसे याद में याद रखना और यह में अलग से न्यूज है कि भारत को आयोटी का अध्यक्ष बनाया गया है देखिए इंडियन ओशन कोर्परेशन और इंडियन ओशन कमिशन का 34 बैठक था इसमें भारत को परवक्षक का दरजा दिया गया है भारतिये भेशल संजीता को आफगानिस्तान की माननेता प्राप्त हो यह हाली में ऐसा करने वाला आफगानिस्तान जो है विसो का पहला देश बन गया है देखे बारतिये वेशल संहिता क्या है या और सदिये उत्पादों की गुर्वत्ता को सुनीशीत करने के उद्धेशे से बारतिये वेशल संहिता आयोग द्वारा विधाई और बैग्यानिक मानकों को बारतिये वेशल संहिता के रूप में उदलब्द कराया जाता है Statue of Unity के बारे में देख लेते हैं हाली में CEO के आठ आशर्जों में इसे शामिल किया गया है Statue of Unity 182 मीटर उची है और ये भारत के प्रतम उप परदान मत्री और द्वी बंत्री सरदार बल्ला भाई पडेल की स्मृति में निर्मित किया गया है इसे ठीक है विश्चु की सबसे उची प्रतीमा है जिए गुजरात राजी के नर्वदा जीले में बिंदराचल और सत्वूरा परवत के बीच इसलिव साधू बेट द्वीब पर निर्मित किया गया है इको आज़ोर के बारे में देख लेते हैं ओपेक से इसे बाहर होने का इसने निर्णा लिया है परतमान में ओपेक के सदस्देशों की कुल संक्या जो है 14 है कुछ दिन पहले 2019 में कतर भी इसे बाहर हो गया था आप ध्यान में रखिये गांचीक है अबू अबू धावी के बारे में देखते हैं देखें अबू धावी में विश्व का पहला क्रित्रिम बुद्धिमता विश्व बिद्धाले की अस्थापना करी गई है इवेई ने 2017 में AI के लिए अर्थात Artificial Intelligence के लिए अर्थात कृतिम बुद्धिमता के लिए सतंत्रम मंत्राले बनाया था और ऐसा करने वाला वा विश्व का पहला देश बन गया था किसी ने सोचा भी नहीं होगा कि इवेई AI के शत्र में जो है नत्रित निभाएगा पिश्व के सामने इंडी को अबुदावी की तिसरी नयाई इक भासा भी बनाई गई है तो अबुदावी के से रिलेटेट कुछ इंपोर्टेंट फैक्स थे आप इसे ध्यान में रखना है अब फिर से बताना चाहूंगा कि टेलिग्राम ग्रूप को आप जोईन कर सकते हैं वहां पर रेंडेमली क्विज चलाय जा रहे हैं तो आप इस को सॉल्व करके अपने प्यारी का जाजाल लेते रहिए और प्रिपरेशन करते रहिए अंतराश्टियस और गडवंदन इसकी किया और सेंट किट्स और नेविश को आई एसे फ्रेमवर्क पर हस्ताक्षर भी किया गया मतलब यह दोनों देश आई एसे फ्रेमवर्क पर हस्ताक्षर किये CMS COP 13 का आयोजन कहां हुआ तो 12 से 15 से 22 फर्वरी 2020 को गांधी नगर में इसका आयोजन किया गया इसका केंद्रे भी सहता माइग्रेटरी स्पीसीज करनेक्ट दप्लाइनेट और टुगेदर वी एलकम विलकम देम होम ठीक है तो यह थे पूरे एक साल के International Current Affairs related कुछ important most important topics तो आपके आने वाले एक्जाम्स BPSC 66 प्रलेम्स BPSC 65 मैंस PSSE, BPSSE की जो भी एक्जाम्स कंड़क्ट होने वाले हैं सब के लिए important है I hope कि आप मेरे दोरा बताएगे information से आप संतुष्ट होंगे आपको पसंद आया होगा तो वीडियो को जरूर लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के बाद जो bell का icon आता है उसे दबा दीजिए तक कोई भी latest notification आप तक असानी से पहुंच सके और अपने friends के साथ भी इसको share करें ताकि इसका लाव जो है आपके अनमित्रों को मिल सके हम फिर मिलेंगे किसी नए topic के साथ तब तक के लिए shining औप टेक कियर अपना ध्यान रखिए और पढ़ाई करते रहें झाल